हाँ जी, तो हमारे ऋषि सुनक जी जो इन्होंने अभी रिसेंटली एक ट्वीट करा है कि that we shouldn't be reliant on foreign food by British, और ये ट्वीट देखकर मेरे और मेरे साथ कई इंडियंस की यही फीलिंग है कि भैया वक्त बदल गया, हा-, हालात बदल गए, जज्बात बदल गए, जिंदगी बदल गई, क्योंकि एक टाइम पर जब ब्रिटिशर्स हमारे ऊपर रूल कर रहे थे तो ये सेम फीलिंग जो है, ये, ये हमने स्वदेशी मूवमेंट चलाया था, आप पढ़ के आए होगे अपनी छोटी क्लास में, यही सेम चीज जो हम जो है, अ, एनकरेज कर रहे थे कि भैया डोमेस्टिक प्रोडक्ट्स खरीदो, जो ब्रिटिश से आने वाले प्रोडक्ट्स हैं वो मत खरीदो, ये वो एक्सेट्रा। तो हाय मेरे JKT and welcome to educaptain channel once again. आज का जो टॉपिक है हमारा इंडियन इकोनॉमिक का सबसे पहला chapter Indian economy on the eve of independence, वो इसी से रिलेटेड है कि जो आज ब्रिटिशर्स का हाल है, व्हाटएवर द रीजन इज, वो फार्मिंग क्राइसिस चल रहे हैं या ब्रेग्जिट उन्होंने लिया, ये वो etcetera, but whatever the reason is, एक टाइम पे हमारे भी यही हालात थे, हमें फोर्स किया जाता था ब्रिटिश प्रोडक्ट्स खरीदने के लिए, हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को जो है वो बहुत ज्यादा तहस नहस कर दिया था, डी इंडस्ट्रियलाइज कर दिया था, ये वो एक्सेट्रा। तो भैया आज मैं लेकर आ चुका हूं आप लोगों के लिए Indian economy on the eve of independence. अगले 10 मिनट आपने जो है मुझे दे देने हैं और मैं आपको गारंटी देता हूं कि ये चैप्टर 10 मिनट में कवर कर दूंगा और इसी के नीचे आपके क्वेश्चंस है, ये पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगी, बस वो क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना, ये 10 मिनट का जो है, अ, वीडियो देख लेना, आपका ये chapter 100% board, PT, UT, half yearly सबके लिए पक्का हो जाने वाला है। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। तो हमारे चैप्टर का नाम है Indian economy on the eve of independence. तो हमें अच्छे से पता है कि ब्रिटिशर्स ने हमारे ऊपर जो है 200 साल राज किया था। टेक्निकली 200 साल राज नहीं किया था, कम साल राज किया था, बट हम उसको 200 साल ही बोलते हैं, टू डी, अ, जो है हम बोलते हैं टू सेंचुरीज, अ, ठीक है। तो basically Indian economy on the eve of independence जो है ब्रिटिशर्स का हमारे यहाँ पर जो मेन फाउंडेशन था वो बैटल ऑफ प्लासी से स्टार्ट हुआ था, जो 1757। अच्छा, इंडियन Economics में आपके ईयर्स बहुत इंपॉर्टेंट है तो याद रखते रहना। तो बैटल ऑफ प्लासी हुआ था 1757 में, वहां से फिर जो है ब्रिटिश रूल इंडिया के ऊपर स्टार्ट हो गया था। और उनका जो है मेन रीजन इंडिया को अपनी कॉलोनी बनाने का सिर्फ यही था कि उसको जो है, क्योंकि इंडिया जो है एक एग्रेरियन कंट्री थी, यहाँ पर एक अच्छा सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल्स है, तो उसको जो है अपना सप्लायर ऑफ रॉ मटेरियल्स बनाना है सो दैट उनकी ब्रिटिश इंडस्ट्रीज ग्रो कर सके। ठीक है, economic development of India under colonial rule. अच्छा, कॉलोनियल रूल क्यों बोलते हैं? क्योंकि, अ, जो है जब आप किसी कंट्री को अपनी कॉलोनी बना लो तो आप उसके इकोनॉमिक और पॉलिटिकल अफेयर्स खुद चलाते हो, तो फिर वो बोलते हैं कि यार यहाँ पर कॉलोनियल रूल है उस कंट्री का। लेकिन ब्रिटिश के आने से पहले हमारी Indian Economy अच्छी खासी हरी भरी इकोनॉमी थी, सेल्फ रिलायंट थी, किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं थी, ग्रो हो रही थी ईयर बाय ईयर। एग्रीकल्चर जो है उसका जो है बहुत ही अच्छा जो है आउटपुट आ रहा था, प्रोडक्टिविटी बहुत अच्छी थी, two third of the economy उस पर डिपेंडेंट थी और खुश थी ये, ये धरती सोना उगले उगले हीरे मोती। India was known for its handicraft industries, cotton, silk, metal, precious stone worker, वर्क्स एक्सेट्रा। तो इन सब के लिए जो है वो बहुत ज़्यादा नाम था इंडिया का ऑल ओवर दी वर्ल्ड। लेकिन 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 जैसे ही ब्रिटिशर्स ने हमारे ऊपर रूल स्टार्ट करा, उन्होंने इंडिया को mere supplier of raw materials बना के छोड़ दिया। हमारे यहाँ से रॉ मटेरियल्स लेकर जाते थे, ठीक है जी। हमारे वो राहुल गांधी जी ने बोला था ना, यहाँ से आलू डालूँगा वहाँ से सोना निकलेगा, तो ऐसा वाला सीन हो गया था। यहाँ से वो आलू लेके जाते थे और वहाँ से जो अपने सोने के गुड्स थे वो लेकर आते थे। टेक्निकली इसका मतलब है कि हमारे यहाँ से रॉ मटेरियल लेकर जाना और वहाँ से फिनिश गुड्स जो है उसमें कन्वर्ट कर देना, ठीक है, और फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करके वापस हमारी ही इकोनॉमी में आके हमें ही बेचना। तभी मैंने आपको ट्वीट पढ़ाया, क्योंकि हमें फोर्स किया जाता था ब्रिटिश गुड्स खरीदने के लिए और हमारी इंडस्ट्रीज जो है खत्म कर दी थी। अभी धीरे धीरे आप चैप्टर में जानोगे। कॉलोनियलाइजेशन का मतलब क्या होता है ये अभी मैंने आपको बता दिया, ठीक है, इसको रीड कर लेना, आ, वही मतलब है। उसके बाद अगर हम इकोनॉमिक कंडीशन की बात करें तो एक नेशन का जो इकोनॉमिक कंडीशन है वो मेजर दो इंडिकेटर से पता चलता है। एक उसका नेशनल इनकम या जीडीपी जो आपने पढ़ा ही हुआ है, दूसरा होता है पर कैपिटा इनकम, ठीक है। तो उस वक्त जो है काफी सारे इकोनॉमिस्ट ने जो है अपना ट्राई किया था कि इंडिकेटर्स जो है उसका आंसर निकाल पाए, लेकिन उसमें जो सबसे ज्यादा doctor V K R V Rao, उनका जो आ, अट, आ, वो था आ, इंडिकेटर का आंसर वो सबसे बेस्ट माना गया था उस टाइम के हिसाब से। तो doctor V K R V Rao को आपने ये याद रखना है। उसके अलावा और किस किस ने अटेम्प्ट करे थे, दादा भाई नौरोजी ने अटेम्प्ट करे थे, विलियम डिगबाई, फिंडले शिरेस, ये भी नाम आपने याद करने हैं। जो जो बता रहा हूं वो लिखते जाओ साइड में, वो आपको याद करने हैं। ये नोट्स तो मिलेंगे लेकिन अपने भी नोट्स बनाओ, ठीक है। इंडिया की ग्रोथ जो उस वक्त पे चल रही थी first half of twentieth century, आप देख सकते हैं उसका जो रियल आउटपुट है वो सिर्फ दो परसेंट से बढ़ रहा था और उसका जो पर कैपिटा इनकम है वो सिर्फ 0.5 परसेंट, मतलब वो ना के बराबर स्टैग्नेटेड इकोनॉमी इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? स्टैग्नेटेड इकोनॉमी, ठीक है। इसी में अगर हम आगे चलें एग्रीकल्चर सेक्टर, अब ये वाला जो पॉइंट है ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि हमारा जो एग्रीकल्चर सेक्टर जिसके ऊपर हमारी two third of population, India की पॉपुलेशन शुरू से ही ज्यादा रही है तो टू थर्ड ऑफ पॉपुलेशन हमारी इस पे डिपेंडेंट थी, ठीक है। तो nearly 85% of people resided in villages and derived livelihood from agriculture. Even then also India was not self-sufficient in food and raw materials for industry. इतना बड़ा एग्रीकल्चर बेस होने के बावजूद भी इंडिया सेल्फ सफिशिएंट नहीं हो पा रहा था फूड और रॉ मटेरियल्स फॉर इंडस्ट्रीज के लिए। इसका रीजंस क्या थे? इसको बोलते हैं रीजन फॉर स्टैग्नेशन। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रीजन फॉर स्टैग्नेशन में सबसे पहले आ गया था आपका जमींदारी या फिर लैंड सेटलमेंट सिस्टम जो ब्रिटिशर्स लेकर आए थे। फार्मर्स को उनके लैंड से हटाया, अपने बंदे दैट इज जमींदार बिठाए जिनका काम सिर्फ इतना था उनको लैंड जो है वो लैंड के टेनेंट से या फिर फार्मर से सिर्फ लगान आपको दुगना तिगना, अगर किसी ने देखी है मूवी लगान तो उसमें देखना कितने अच्छे से डिपिक्ट किया गया। हालाँकि वो जो है क्रिकेट के बारे में, लेकिन शुरू में है उसके ऊपर लगान और जो एट्रोसिटीज जो थी ब्रिटिश की ऑन फार्मर्स वो सब दिखाई गई है। जमींदार did nothing to improve the condition of agriculture, उन्होंने कुछ भी नहीं किया था कि फार्मर्स या उनके कंडीशन को, उनकी प्लाइट को जो है इंप्रूव करें, कुछ इरिगेशन इरिगेशन फैसिलिटीज इंप्रूव करें, कुछ टेक्नोलॉजी बढ़िया लाइन, नहीं, ठीक है। वो उनका सिर्फ काम इतना था कि आप भैया लगान कलेक्ट करके हमें दो, ठीक है। एग्रीकल्चर वाज कमर्शियलाइज, तो पहले जो था लोग सेल्फ सुफिशिएंसी के लिए बनाते थे, सेल्फ कंजम्पशन के लिए बनाते थे, जिसको सबसिस्टेंस फार्मिंग बोला जाता है कि भैया उतना ही बनाऊंगा, मेरे पास जितना मर्जी लैंड है लेकिन मैं ग्रो उतना ही करूंगा जितना जो है मेरे लिए सुफिशिएंट हो, मेरे घर वालों का उसमें निकल जाए। लेकिन जो है गवर्नमेंट ब्रिटिश रूल आया तो उन्होंने कमर्शियलाइज कर दिया, जो पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन में भी आता है, ठीक है, ये बात याद रखना। Was done for sale in market rather than self consumption. Farmers were forced to produce cash crops. Farmers को जो है प्रोड्यूस फोर्स किया गया कि आप फूड क्रॉप्स ना बनाकर, ये दालें, सब्जियां ये सब ना बनाकर आप कैश क्रॉप्स बनाइए। कैश क्रॉप्स वो होते हैं जो बेसिकली आप जिनको ले जाकर मार्केट में बेच सकते हो, जिनसे आप फिनिश गुड्स बना सकते हो, फूड क्रॉप्स हो गए खाने पीने के। तो rather than food crops to serve British industries, क्योंकि खाना थोड़ा ना लेके जाना था उन्होंने अपने लिए, अपने लिए यहाँ से कॉटन सेल। तभी आप देखो ब्रिटेन के इतने सारे जो है गारमेंट ब्रांड्स हैं, रीजन बीइंग क्योंकि भैया यहां से उन्होंने मेन यही तो उठाया। This resulted in frequent famines. अब ऑब्वियस सी बात है, जब फूड क्रॉप्स आप आ, मना कर दोगे उनको ग्रो करने से और उनको फोर्स करोगे कैश क्रॉप्स ग्रो करने के लिए, तो फेमाइंस तो आएंगी, भुखमरी तो होगी, शॉर्टेज तो पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद टेक्नोलॉजी अच्छी नहीं थी, इरिगेशन फैसिलिटीज अच्छी नहीं थी और फर्टिलाइजर्स का यूज जो था वो लो से लो था, जिससे हमारी प्रोडक्टिविटी और कम होती गई। India agriculture was starved of investment, investment की बहुत ज्यादा जरूरत थी लेकिन यहाँ पर नहीं करी गई। In terracing, flood control, drainage और डी डीसेलिनाइजेशन ऑफ सॉइल, तो इन सब चीजों में इन्वेस्टमेंट की बहुत ज्यादा जरूरत थी। It was the need of the hour, but नहीं करा जा रहा था कुछ भी, जिससे हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर जो है वो स्टैग्नेटेड हो गया। अगर हम यही चलते हैं हमारे इंडस्ट्रियल सेक्टर की तरफ, तो ऑब्वियस सी बात है इंडिया का जो मेन इंडस्ट्रियल सेक्टर था वो हैंडीक्राफ्ट में था। हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज बहुत ज्यादा थी, लेकिन ब्रिटिशर्स के आते ही वो हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज बहुत ज्यादा गिर गई और डी इंडस्ट्रियलाइज कर गया। डी इंडस्ट्रियलाइजेशन में आ, के पीछे उनका टू फोल्ड मोटिव था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है टू फोल्ड मोटिव, कि भैया इंडिया को जो है सप्लायर ऑफ रॉ मटेरियल्स बना देंगे और फिर आ, इनके रॉ मटेरियल से हम अपनी इंडस्ट्री में जाके गुड्स बनाएंगे और इन्हीं को बेचेंगे आकर, ठीक है। तो ये टू फोल्ड मोटिव था। डिस्क्रिमिनेटरी टैरिफ पॉलिसी इसके लिए यूज करी गई सो दैट हैंडीक्राफ्ट का जो एक्सपोर्ट होता है बाकी कंट्रीज में वो बंद हो जाए। Led to decline in handicraft industry, जिसमें फ्री एक्सपोर्ट्स कर दिए क्योंकि उन्हें रॉ मटेरियल्स एक्सपोर्ट करने थे इंडिया से ब्रिटेन, तो फ्री कर दिए उसको, और इंपोर्ट भी जो है वो भी फ्री कर दिए क्योंकि अपने कंज्यूमर गुड्स लाने थे। लेकिन एक्सपोर्ट ऑफ हैंडीक्राफ्ट पे बहुत ज्यादा ड्यूटी लगा दी, जिससे डिस्करेज होता गया हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स बाहर की कंट्रीज में। इससे क्या हुआ, हाई लेवल ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट आ गई और हमारे फिनिश गुड्स जो है वो बाहर से आने लग गए, जिससे हमारी हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री बहुत ज्यादा गिर गई। जूट मिल्स जो थी, अब कुछ कॉमन इंडस्ट्रीज जो ब्रिटिशर्स के टाइम पे एग्जिस्ट करती थी वो थी जूट मिल्स, जो ज्यादातर आपको बंगाल साइड में आज भी चले जाओगे बहुत मिलेंगी आपको, वो फॉरनर्स ऑपरेटेड थी। उसके अलावा कॉटन इंडस्ट्रीज गुजरात को, textile industry, cotton industry Maharashtra, Gujarat, इन साइड में चले जाओ आज भी आपको दिखेंगी, ठीक है। उसके अलावा कैपिटल गुड की इंडस्ट्री की बहुत शॉर्टेज थी, ठीक है, बहुत ज्यादा शॉर्टेज। कैपिटल गुड्स कौन से होते हैं, जो मशीन्स एंड टूल्स जो बाकी गुड्स बनाने में हेल्प करते हैं। Public sector was only involve in railway, जो पब्लिक सेक्टर था वो मेन मेन जो है किस किस इंडस्ट्री में इन्वॉल्व था, रेलवेज में था, पावर जनरेशन में था, कम्युनिकेशन में था एंड पोर्ट्स में था।
Major breakthrough Indian industrial sector में तब आया जब हमारे जमशेद जी टाटा जी, जो हमारे रतन टाटा जी के दादाजी थे, उन्होंने एक कंपनी खोली टिस्को इन 1907 इन जमशेदपुर। ठीक है, तो ये याद रखना है आपको, ये ईयर तो बहुत बार पूछा जाता है। ठीक है, उसके बाद सेकंड हाफ ऑफ नाइनटीन सेंचुरी में चले, जो मेजर इंडस्ट्रीज देखने को मिलती थी कॉटन एंड जूट, इसमें बोर्ड में एक क्वेश्चन आ रखा है last to last year MCQ question. तो ये इंडस्ट्रियल सेक्टर का सारा आपको मैंने ब्यूरो दे दिया। उसके बाद चलते हैं फॉरेन ट्रेड की तरफ। अब फॉरेन ट्रेड में क्या था हमारा, फॉरेन ट्रेड में भैया ऑब्वियसली बात है इंडिया को रॉ मटेरियल्स या प्राइमरी प्रोडक्ट्स का एक्सपोर्टर बना के रख दिया था। रॉ सिल्क जाता था यहाँ से, cotton, wool, sugar, indigo, jute etcetera, and importer of finish good. British government maintain monopoly over India export and import, क्योंकि कॉलोनी बना रखा था इंडिया को, तो सारा भैया किसको कितना किस कंट्री को माल जाएगा ये वो एक्सेट्रा सब जो है गवर्नमेंट ने कंट्रोल करा हुआ था, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने। More than half of foreign trade was restricted to Britain while rest was allowed only to China, Ceylon and Persia. तो जो उसके आ, आ, इंडिया का जितना भी फॉरेन ट्रेड होता था उससे आधा या उससे भी ज्यादा जो है ब्रिटेन के साथ ही होता था, ऑब्वियस सी बात है। और जो बाकी बचा हुआ है वो भी ब्रिटिश, जहां पर ब्रिटिश अपनी ऑलरेडी कॉलोनी एस्टेब्लिश कर चुकी थी या जो उसकी फ्रेंडली नेशंस थे उन्हीं के साथ होता था। अब एक और चीज जो है, मतलब वो बोलते हैं ना rubbing salt on your wound, ऐसा टाइप हो गया था जब स्विस कैनाल खोला गया था, ये याद रखना आपको 1869 में, जिसने जो है ब्रिटेन और इंडिया के बीच में जो रास्ता है, जो डिस्टेंस है वो और शॉर्ट कर दिया था, जिससे ब्रिटेन की इंडिया के ऊपर एक्सप्लॉयटेशन और ज्यादा बढ़ गई थी। अब क्या हुआ था, एक बेनिफिट जरूर हुआ था इंडिया को कि हमारा एक्सपोर्ट सरप्लस बहुत अच्छा खासा हो गया था, क्योंकि इंडिया से एक्सपोर्ट बहुत हो रहा था ब्रिटेन की तरफ। लेकिन ये अच्छी बात होती तब तक जब तक, मतलब ये अच्छी बात तब तक थी जब तक बीओपी में हमारा एक्सपोर्ट सरप्लस दिख रहा था। लेकिन अगर ये एक्सपोर्ट सरप्लस इंडिया के लिए यूज किया जाता तो आज इंडिया और ज्यादा डेवलप्ड होता, लेकिन ये कभी इंडिया के लिए यूज ही नहीं किया गया। इसको यूज किया गया ब्रिटिश ऑफिसर्स की पेमेंट के लिए, इसको यूज किया कि ब्रिटिश की जो आर्मी है वो जहां जहां लड़ रही है उनके वॉर के एक्सपेंसेस के लिए, या फिर जितनी सर्विसेज आप ब्रिटेन में बैठे हुए ऑफिशियल से ले रहे हो उनकी पेमेंट के लिए। ठीक है, अब चलते हैं डेमोग्राफिक कंडीशन, इस पे एक क्वेश्चन आता ही आता है, ये याद रखना है आपको। ईयर फर्स्ट ऑफिशियल सेंसस हुआ था इंडिया में 1881 में, ठीक है, और आपका जो first official census after independence हुआ था 1951 में, ठीक है। उसके बाद आफ्टर दैट एवरी 10 इयर्स जो है आपका सेंसस होता है। 1921 को बोला जाता है ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड। ये सारी चीजें आपको याद रखनी है क्योंकि आजकल क्रोनोलॉजिकल वाले क्वेश्चंस बहुत आ रहे हैं, ठीक है। अब अ, 1921 जो है वो सेकंड जो है फेज माना जाता है आपके उसका, क्योंकि उससे पहले जो है हमारी डेमोग्राफिक कंडीशन कुछ और चल रही थी, लेकिन 1921 के बाद हाई बर्थ रेट हो गया था, डेथ रेट बहुत हाई हो गया था, मतलब 48 एंड 40 पर थाउजेंड उस वक्त चल रहा था। ब्रिटिश सॉरी बर्थ रेट का मतलब क्या होता है कि कितने जो है बच्चे पैदा हो रहे हैं per thousand in a year, and death rate वही कितने बंदे मर रहे हैं per thousand in a year. Literacy rate जो था वो बहुत ज्यादा लो चल रहा था, दैट इज sixteen percent and female literacy rate तो उससे भी आ, कम लो चल रहा था, नियर अबाउट सेवन परसेंट चल रहा था। ये सारी चीजों डेमोग्राफिक वाला तो आपको वर्ड टू वर्ड याद रखना है, ज्यादा फिगर्स नहीं है, छोटी मोटी है। तो जिन बच्चों के क्वेश्चन आते हैं कि सर ये याद रखनी है तो भाई थोड़ी बहुत याद रख लो, बहुत हेल्प करेगा आपको आंसर्स में। वाटर और एयरबॉर्न डिजीज बहुत ज्यादा जो थे फैले हुए थे क्योंकि हेल्थ फैसिलिटीज इतनी अच्छी नहीं थी। इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट बहुत ही हाई था, 218 पर thousand, at present it is 33 पर थाउजेंड, ठीक है। तो 218 पर थाउजेंड जो है हमारा वो चल रहा था इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, जिसका मतलब क्या होता है, नंबर ऑफ इन्फेंट्स, ये मतलब भी आपको याद रखने हैं। Dying before reaching one year of age per thousand live births in a year. Life expectancy की ऑन एवरेज बंदा कितने साल जिएगा, वो 32 इयर्स चल रहा था, 32 44, ये बहुत डिबेट है, लेकिन एनसीईआरटी में अब इसको 32 कर दिया गया। 32 बताओ, बताओ, सुनते ही हैरान हो जाते हैं, 32 इतना कम होता है, ठीक है। और एट प्रेजेंट इट इज 69। अब अगर हम बात करें ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर की, ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर का मतलब होता है कि पॉपुलेशन किस किस सेक्टर में कितना काम कर रही है, मतलब कितनी परसेंट पॉपुलेशन किस सेक्टर में लगी हुई है। एग्रीकल्चर सेक्टर ऑब्वियस सी बात है सबसे ज्यादा वर्कफोर्स थी उस टाइम पे 75 percent. Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Kerala, Karnataka, Maharashtra, West Bengal witness the decline in workforce in agriculture. तो क्योंकि हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर धीरे धीरे कम होता जा रहा था तो इन स्टेट्स में डिक्लाइन हो रहा था, लेकिन कई स्टेट्स में एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंडेंसी बढ़ रही थी, उड़ीसा, राजस्थान, पंजाब जैसी जगहों पे। अगर हम चलते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर पे, तो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हमारे यहाँ पर मिनिमल सी थी, ठीक है। अच्छा, ये पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन इसमें से बहुत सारे निकलते हैं, ठीक है। The roads that were build, अच्छा रोड्स बनाई यहाँ पर, ये पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन है, लेकिन वो रोड्स बनाने के पीछे ऑब्जेक्टिव क्या था ब्रिटिशर्स का कि भैया कनेक्टिविटी अच्छी हो जाए, ठीक है, कि आ, उनको जो है अब क्या होता है ज्यादातर विलेज एरिया में फार्मिंग होती है, तो वहां से जो है रेलवे तक, पोर्ट तक सामान अच्छे से पहुंच सके, उनकी आर्मी की मूवमेंट बहुत अच्छी हो सके। रूरल एरियाज जो है इसमें बहुत ज्यादा सफर करते थे क्योंकि रोड्स अच्छी नहीं होती तो नेचुरल कैलेमिटीज एंड फेमाइंस के वक्त उन, उन तक हेल्प नहीं पहुंच पाती थी। तो as a result roads were not developed, sorry as roads were not developed at that time, लेकिन रोड्स डेवलप्ड हुई तो उनको भी बहुत ज्यादा हेल्प हुई। उसके बाद जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन ब्रिटिशर्स का माना जाता है इंडिया में वो होता है रेलवेज, जो कि लेकर आए 1850। ये ईयर लिख लो, ये तो भूलना ही नहीं है बिल्कुल भी। तो 1850 में इंडियन इंडिया में रेलवेज लेकर आए थे, जो कि बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहा इंडिया के लिए। It broke geographical and cultural barrier, जो लोग अपने अपने शहरों में अपनी अपनी जगहों पर रहते थे ड्यू टू कनेक्टिविटी इशू, अब कनेक्टिविटी बहुत अच्छी हो गई थी रेलवेज की वजह से, और जिससे ओवरऑल हमारी यूनिटी भी बढ़ी थी, और कहीं ना कहीं ये भी रीजन है कि हमें इंडिपेंडेंस टाइमली मिल पाई, ठीक है। It enhanced commercialization of Indian agriculture which affected self sufficiency of villages. अच्छा, अब इससे क्या हुआ, रेलवेज का एक डीमेरिट भी है कि भैया रेलवेज की वजह से कमर्शियलाइजेशन और बढ़ गया।
ठीक है, क्योंकि अब इजी कनेक्टिविटी होगी जिससे विलेजेस की सेल्फ सफिशिएंसी बहुत ज्यादा अफेक्ट होने लग गई। अच्छा, रेलवे से ना हमारे इंडिया को बहुत ज्यादा इकोनॉमिक लॉस हुए थे क्योंकि खर्चा बहुत हो गया था और एक्सप्लॉयटेशन और बढ़ता जा रहा था, कनेक्टिविटी अच्छी होती जा रही थी। The introduction of expensive system of electronic telegraph आ गया था इंडिया में। Similarly serve the purpose of maintaining law and order, तो लॉ एंड ऑर्डर जो है वो मेंटेन होने के लिए वो लेकर आए थे इलेक्ट्रिक टेलीग्राफ। तो ये भी एक पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन माना जाता है ब्रिटिशर्स का। Post and telegraph were the most popular means, क्योंकि ऑब्वियसली टेलीफोन और ये सब तो उस टाइम पे थे नहीं। Railways were develop for three reasons, ये बात याद रखनी है आपने। सबसे पहली कि भैया इंडिया के ऊपर अपना कंट्रोल और बढ़ा सके ब्रिटिशर्स, प्रॉफिट्स अच्छा खासा कमा सके, ताकि रेलवेज को उन्होंने मेजर पोर्ट से लिंक कर दिया था, तो माल उठाते थे रेलवेज के थ्रू पोर्ट्स तक ले जाते थे और फिर अपना ब्रिटेन ले जाते थे। To make profitable investment of British funds in India, तो जितना भी पैसा वो कमा रहे थे वो इंडिया के ऊपर इन्वेस्ट कर रहे थे सो that वो और एक्सप्लॉयटेशन कर सके। तो अल्टीमेटली कंक्लूजन ये निकलता है कि British rulers thoroughly exploited Indian economy, और बोला जाता है कि हमारा देश जो है वो कहीं साल पीछे चला गया था। Economic drain is a continuous transfer of wealth from one nation to another, तो उनकी वजह से हमारे यहाँ पर इकोनॉमिक ड्रेन आ गया था। इकोनॉमिक ड्रेन का एक क्वेश्चन आता है अच्छा खासा, जिसमें आपने एक्सपोर्ट के बारे में लिखना है, जिसमें आपने एक्सप्लॉयटेशन के बारे में लिखना है। It resulted in large scale poverty, हमारे यहाँ पर पॉवर्टी बहुत आ गई, stagnation and backwardness on Indian economy. तो ये था आपका चैप्टर नंबर वन। तो भाई ये मैंने आपको जितना जल्दी पॉसिबल था करा दिया। अब मैं आप लोगों के लिए ये क्वेश्चंस बनाकर लेकर आया हूं। ये पीडीएफ आपको जो है आपको मेरे Telegram channel पे मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, तो जल्दी से जाइएगा, ठीक है, वो Telegram channel ज्वाइन कर लीजिए, पिन कमेंट में भी मिल जाएगा, और फिर ये पीडीएफ जो है आपको वहां पर मिल जाएगी। और जो बच्चे कहते हैं सर टेलीग्राम नहीं है ये, भाई आपको अपने बेनिफिट के लिए कुछ चीजें डालनी पड़ेंगी, इतना रिजिड होके मत चलो। मैं आपको इंस्टाग्राम डालने की बात नहीं कर रहा भाई, मैं आपको टेलीग्राम डालने की बात कर रहा हूं। तो this was your chapter one of Indian economy. I hope मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया। उसके अलावा भी कोई डाउट वाउट हो तो आपके पास चैनल है ही है, जल्दी से जाकर जो है उसको ज्वाइन कर लीजिए Telegram channel, और सारे डाउट वहां पर आपके क्लियर कर दूंगा। चलो ऐसे ही आप लोगों के लिए वीडियोस लाता रहूंगा। कमेंट में बस जो है JKT लिख देना, आप लोगों के लिए ऐसे ही मैं वीडियोस लाता रहूंगा। Till then bye bye, take care and have fun.